Stock market news, सरकार के कड़े रुख पर 10 परसेंट टूट गया शेयर, समझें क्या है पूरा मामला। स्टॉक मार्केट न्यूज, करीब एक साल पुरानी दिग्गज इंजीनियरिंग कंपनी के शेयर आज कमजोर मार्केट में भी ढह गए हैं। Equity benchmark index BSE Sensex आज आधे फीसदी से अधिक मजबूत है, लेकिन इसके शेयर करीब 10 फीसदी टूट गए। शेयरों में यह गिरावट नियमों के उल्लंघन पर सरकार के कड़े रुझान के चलते हैं। जानिए क्या है यह पूरा मामला। स्टॉक मार्केट न्यूज, करीब एक साल पुरानी दिग्गज engineering company Greaves Cotton Greaves Cotton के शेयर आज कमजोर मार्केट में भी ढह गए हैं। Equity benchmark index BSE Sensex आज आधे फीसदी से अधिक मजबूत है, लेकिन greaves cotton के शेयर करीब 10 फीसदी टूट गए। शेयरों में यह गिरावट नियमों के उल्लंघन पर सरकार के कड़े रुझान के चलते हैं। सरकार ने कंपनी को ब्याज के साथ सब्सिडी लौटाने को कहा है। इसके चलते greaves cotton के शेयर आज इंट्राडे में बीएसई पर नौ दशमलव नौ चार फीसदी फिसलकर एक सौ तैंतीस दशमलव सात शून्य रुपये तक आ गए थे। हालांकि भाव में थोड़ी रिकवरी हुई है और फिलहाल यह आठ दशमलव नौ तीन फीसदी की कमजोरी के साथ एक सौ पैंतीस दशमलव दो शून्य रुपये greaves cotton share price पर ट्रेड हो रहा है। क्या है पूरा मामला? पिछले हफ्ते 26 मई को कंपनी ने एक्सचेंज फाइलिंग में जानकारी दी कि सरकार ने Greaves electric mobility private Ltd GEMPL को करीब 124 करोड़ रुपए की सब्सिडी ब्याज समेत जमा कराने को कहा है। सरकार ने यह निर्देश फेज्ड मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम पेप के गाइडलाइंस के उल्लंघन पर दिया है। इसके अलावा कंपनी को एक और झटका लगा है। 25 मई को मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज को एक लेटर भेजा था कि यह फेम इंडिया स्कीम के दूसरे चरण से कंपनी को डीरजिस्टर कर सकती है, क्योंकि यह पीएमपी के गाइडलाइंस को पूरा नहीं कर रही है। कंपनी का कहना है कि बोर्ड इस मामले में निपटने के लिए सरकारी नोटिस का सावधानीपूर्वक रिव्यू करेगा और एनालाइज करेगा कि आगे क्या करना है। Greaves electric mobility Greaves Cotton की सब्सिडियरी है। यह एम्पियर एम्पियर ब्रांड के तहत प्राइमस, मैग्नस ईएक्स और रियो प्लस जैसी इलेक्ट्रिक दोपहिया गाड़ियां बेचती है। greaves cotton के शेयरों ने कैसा दिया है रिटर्न? greaves cotton के शेयर पिछले साल 8 सितंबर 2022 को एक सौ चौरासी दशमलव पाँच शून्य रुपये पर थे, जो एक साल का ऊंचा स्तर है। इसके बाद छह महीने में यह पचपन फीसदी से अधिक टूटकर इस साल 14 मार्च 2023 को एक सौ अठारह दशमलव सात शून्य रुपये पर आ गया, जो इसका एक साल का निचला स्तर है। इसके बाद शेयरों की खरीदारी फिर बढ़ी और इस निचले स्तर से फिलहाल यह करीब चौदह फीसदी रिकवर हो चुका है।